Hello everyone, my name is Rahul Bhardwaj and I welcome you all on Pathfinder. Uh, आज का जो सेशन है यहाँ पे हम बात करेंगे कि cairn energy ने जो है air india के ऊपर uh, जो है मुकदमा दायर किया है, इस तरह से सू किया है यूएस के कोर्ट में। और बात की जा रही है कि cairn energy जो है air india के असेट्स को फ्रीज करना चाह रहा है, है ना। एक्चुअली केयर cairn india जो कि ब्रिटेन की एक oil and gas exploration company है, uh, उसके कुछ ड्यूज़ हैं, इंडियन गवर्नमेंट से कुछ ड्यूज़ हैं, टैक्स रिलेटेड कोई डिस्प्यूट उनका चल रहा था, उसकी वजह से ये इतना पैसा इंडियन गवर्नमेंट से मांग रहे हैं। अब ये कह रहा है अगर इंडियन गवर्नमेंट इस पैसे को सेटल नहीं करती है तो हम इंडियन गवर्नमेंट के जो असेट्स हैं, आ, क्योंकि air india आप देखोगे पब्लिक सेक्टर की कंपनी है, तो उस बेसिस पे ये इसके असेट्स को सीज करना चाह रहे हैं, अपना इतना पैसा ये जो क्लेम कर रहे हैं उसको आ, वो आ, लेना चाह रहे हैं। फाइन, पूरा इशू देखेंगे किस तरह से इतना पैसा क्लेम किया जा रहा है, कौन सा टैक्स रिलेटेड इशू है जिसको क्लेम किया जा रहा है। Fine, so will discuss all these issues in detail. कैसे ये जो cairn energy वाला इशू है इसको वोडाफोन वाले केस से लिंक किया जा रहा है, इसका वोडाफोन वाले केस से क्या लिंक है, ये सारे इश्यूज हम देखेंगे। Before we move, this is a brief introduction about me. Fine, और टेलीग्राम ये जो चैनल है यहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। uh, इस सेशन के पीडीएफ और जो भी और आपके सेशन होते हैं उसके लिए आप यहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। ओके, Unacademy पे आपकी काफ़ी सारी फ्री क्लासेस होती हैं, उसके लिए आप इस लिंक पे मुझे फॉलो कर लीजिए। क्लियर, तो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हमने देखा कि cairn energy ने आपका स्टार्ट कर दिया है इंडियन असेट्स को फ्रीज करने के लिए, ठीक है ना। लॉ सूट आपका दायर किया है यूएस के अंदर कि air india के असेट्स को हम कैप्चर करना चाहते हैं, हमारा कुछ बकाया है भारत सरकार से, तो वो भारत सरकार हमें सेटल नहीं कर रही है, तो हम चाहते हैं कि इनके असेट्स को सीज करके हम वो पैसा ले लें। तो ये किस बेसिस पे ये 1.2 बिलियन डॉलर का ये जो फिगर है ये डिमांड कर रही है, ये जो cairn energy जो कंपनी है वो इंडियन गवर्नमेंट से इतना पैसा क्यों मांग रही है, इसका रीजन है long standing tax dispute. Okay, Indian government और cairn energy के बीच में आपका टैक्स को लेके विवाद है, काफ़ी टाइम से चला आ रहा है, उसकी वजह से ये इस तरह से डिमांड कर रहे हैं। देखिए हुआ क्या था, 2006 के अंदर cairn energy जो है उसका जो मेन ब्रांच है that is Cairn UK, है ना। cairn यूके वाली जो आ, ये आपकी है, उसने क्या किया, अपने जो शेयर्स हैं कुछ शेयर cairn india को ट्रांसफर कर दिए। cairn यूके ने अपने कुछ शेयर कहाँ ट्रांसफर किए, cairn india को इस तरह से शेयर ट्रांसफर करती है 2006-7 के अंदर। तो देखिए यहाँ से जब उसके शेयर ट्रांसफ़र हो रहे हैं तो शेयर ट्रांसफ़र से क्या होता है, कुछ प्रॉफिट हो रहा है। क्योंकि जनरली क्या होता है, जैसे मान लीजिए आपने लैंड खरीद रखी है, कोई फ्लैट खरीद रखा है, कुछ भी आपका कैपिटल असेट है ना, शेयर हो सकते हैं, कोई बॉन्ड हो सकता है। जब आप उनको सेल करते हो, उनको बेचते हो, चाहे आपकी प्रॉपर्टी हो गई, बिल्डिंग हो गई, आपने खरीदा कम पैसे में, आपको उससे बेचने से अगर मुनाफा हो रहा है तो उससे हम क्या कहते हैं, उस मुनाफे को नाम दिया कैपिटल गेन।
कैपिटल गेन। अब ये आपको कैपिटल गेन हो सकता है किसी भी चीज़ से, चाहे वो फिजिकल असेट हो, ठीक है, चाहे आपके फाइनेंशियल असेट्स हों, जैसे शेयर हो गया, बॉन्ड हो गया, फिजिकल में लैंड, बिल्डिंग, फ्लैट्स कुछ भी आएगा, या फिर आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रिलेटेड असेट हो, ट्रेडमार्क है, पेटेंट है, किसी की भी अगर आप सेल कर रहे हो तो उससे जो पैसा आपको मुनाफा हो रहा है उसे हमने कैपिटल गेन नाम दे दिया। अब कैपिटल गेन जो है प्रॉफिट की कैटेगरी में आता है, प्रॉफिट ये है तो इस पर टैक्स लगता है, सरकारें इस पर क्या लगाती हैं, टैक्स लगाती हैं। तो ये जब आपका हुआ 2006 में इन दोनों के बीच में शेयर का ट्रांसफर हुआ और इनकम टैक्स, इंडिया के अंदर जो इनकम टैक्स अथॉरिटीज़ हैं वो कह रहे हैं कि आपने ये जो शेयर ट्रांसफर किए इससे आपको क्या हुआ, कैपिटल गेन हुआ, मतलब प्रॉफिट हुआ। तो जब आपको प्रॉफिट हुआ है तो आप हमें टैक्स तो दीजिए, आपने टैक्स की चोरी कर ली, टैक्स का तो बनता है ना। तो इन्होंने टैक्स की डिमांड करी और ये मैटर आपका इनकम टैक्स अपीलेटरी ट्रिब्यूनल में जाता है, तो वहाँ पे cairn energy हार जाती है ना, cairn energy हार जाती है। फिर ये दिल्ली कोर्ट में है, अभी भी इस तरह से पेंडिंग ही चल रहा है हाई कोर्ट में। फिर क्या होता है 2011 में cairn energy जो है अपना मेजोरिटी, ओके, जो इंडिया की जो ब्रांच है इसकी मेजोरिटी जो स्टेक होल्डिंग है उसको सेल करता है आपका वेदांता को। वेदांता जो कि माइनिंग से रिलेटेड आपकी कंपनी है उसको सेल करता है। तो यहाँ पे आप देखोगे कि इंडिया जो है यहाँ पे इस सेल को रोक देता है और जो प्रॉफिट है वो आगे डिस्ट्रीब्यूट नहीं करने देता है, इसको यहीं पे रोक दिया जाता है। स्पेशली टेन परसेंट स्टेक जो है उसको अलाउ नहीं किया जाता है, सेल करने के लिए अलाउ नहीं किया जाता है कि आप इसको नहीं बेच सकते। क्यों? क्योंकि पहले आप इंडिया गवर्नमेंट कह रही है कि आपने ये जो टैक्स यहाँ से जो कैपिटल गेन प्रॉफिट कमाया है इस पर हमें टैक्स तो दीजिए, फिर आपको बाकी जो भी करना है वो कर सकते हैं। तो इंडियन अथॉरिटीज़ ने सीज करना स्टार्ट कर दिया cairn इंडिया के शेयर्स को, है ना, उनको प्रॉफिट जो आगे डिस्ट्रीब्यूट हो रहा था उसको देने से भी रोक दिया और यहाँ पे cairn को कहा गया कि पहले आप हमारा जो टैक्स बन रहा है उसको आप पे कर दीजिए। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे 2014 के अंदर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट इससे क्लैरिफिकेशन मांगता है कि आपका ये जो 2006 में जो डील हुआ था, ये जो शेयर ट्रांसफ़र था, इसके बारे में हमें बताइए। फिर 2014 के 15 के अंदर जो है इनसे 10,000 करोड़ समथिंग जो है डिमांड की जाती है कि इतना आपका टैक्स बन रहा है, इतना आप टैक्स पे करो। ये जो टैक्स की डिमांड की जा रही है किस बेसिस पे की जा रही है, retrospective लेजिस्लेशन। ओके, एक retrospective लेजिस्लेशन को आपने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। I hope this is visible. मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ आपको ताकि ये विजिबल हो जाएगा। ये देखिए, Cairn Energy receives the draft assessment IT department से कि इतना आपका टैक्स बन रहा है और ये टैक्स हमने किस बेसिस पे कैलकुलेट किया है, एक retrospective लेजिस्लेशन था, retrospective टैक्स के बेसिस पे ये डिमांड कर रहे हैं। Retrospective टैक्स का क्या मतलब है, मान लीजिए आज आपने कोई लॉ बनाया है, है ना, आज प्रेजेंट में एक लॉ बना दिया और कहा कि ऐसे ऐसे जो ट्रांजैक्शन है एक्स वाई जेड ट्रांजैक्शन, इन पे आपका टैक्स लगेगा। पहले इन ट्रांजैक्शन पे टैक्स नहीं लगता था, लेकिन आज आपने लॉ बना के ये कह दिया कि इन ट्रांजैक्शन पे टैक्स लगेगा, आगे जितने भी ट्रांजैक्शन होंगे उस पर भी लगेगा और पीछे जितने भी ट्रांजैक्शन हुए हैं, जैसे उन्होंने बोल दिया 2010 से हुआ है 2015 से हुआ है, ऐसा मेंशन कर दिया। इसके बाद से इस नेचर के जो भी ट्रांजेक्शन है उन पे आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो retrospective etaxation क्या होता है, जिसमें आप टैक्स को एनफोर्स कर रहे हो, अ, behind the, uh, behind that legislative date, जिस, अ, डेट पे आपका वो टैक्स मतलब लॉ पास हुआ है उससे पहले से आप उसको, अ, एनफोर्स करने की कोशिश कर रहे हो। मतलब लॉ तो आज बनाया है, मान लीजिए आपका मई 2021 में लॉ बनाया है, लेकिन आप कहोगे कि नहीं 2020 में भी ऐसे जो ट्रांजैक्शन हुए थे उस पर भी आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो ये होता है retrospective etaxation. अ, फाइन। तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं, please have a look, okay, तो 2015 में इस तरह से टैक्स की डिमांड की जाती है और लास्ट में cairn energy क्या करती है, 2018 के अंदर cairn energy जो है आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल के अंदर चली जाती है। आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल में ये आपका मैटर चला जाता है। आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल क्या है, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन है, जिसके अंदर जो भी डिस्प्यूट्स होते हैं दो पार्टी के बीच में, है ना, आ, कोई भी प्राइवेट एंटिटीज हो गई, चाहे वो फाइन, आ, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है या फिर कोई मेंबर स्टेट है, कंट्रीज है, उनके बीच में अगर कोई डिस्प्यूट है तो उसको, आ, आर्बिट्रेशन से सुलझाया जाता है, है ना, आपसी इस तरह से समझौता टाइप आप समझ सकते हैं। तो ये प्रॉपर सेंस में कोर्ट नहीं है, आर्बिट्रेशन हो रहा है, ओके, ताकि इजीली आपके डिस्प्यूट सॉर्ट आउट हो जाएं, ज़्यादा लेजिस्लेशन, आ, मतलब इस तरह से लिटिगेशन ना चले। So this is a court, permanent court of arbitration. यहाँ पे वो अपना केस लेके जाती है और ये जो आपका है ये आपका यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड नहीं है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, इसे कंफ्यूज मत करना। इसका हेडक्वार्टर हॉग में सिचुएटेड है। It is not a court in the traditional sense, provide the arbitral tribunal to resolve the dispute that is related to international agreement, है ना, या फिर कोई लीगल इशू इन्वॉल्व है, मैरीटाइम बाउंड्री, टेरिटोरियल डिस्प्यूट से आपने देखा होगा कि, आ, चाइना के अगेंस्ट में गया था, तब भी ये न्यूज़ में था। सॉवरेनिटी से कोई इशू रिलेटेड है, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट के इश्यूज भी इसमें रिलेटेड हैं। तो अब cairn energy क्या कहता है कि इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट का इशू है क्योंकि यूके ने जो है इंडिया में इन्वेस्ट किया हुआ है, तो हम इस ट्रिब्यूनल में जा सकते हैं against the India's demand for this tax. ये जो कैपिटल गेन टैक्स की इंडिया डिमांड कर रहा है उसके अगेंस्ट में हम यहाँ पे जाएंगे। क्लियर? तो यहाँ पे ये मैटर आता है आपका 2018 में। 2018 के अंदर, आ, ये कंक्लूड कर दी जाती हैं हियरिंग्स वगैरह, और आप देखोगे दिसंबर, आ, दिसंबर 2020 में इसका डिसीजन आता है और वो किसके फेवर में जाता है, cairn energy के फेवर में जाता है, है ना। cairn energy के फेवर में ये डिसीजन देता है आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल। क्या कहता है कि पहली बात कि, अ, इंडियन गवर्नमेंट जैसा कह रही थी ना, ये टैक्स रिलेटेड मैटर है तो हम तो सॉवरेन स्टेट हैं, ठीक है, हम किसी पे भी टैक्स लगा सकते हैं, हटा सकते हैं, ये हमारा मैटर है। तो ये ट्रिब्यूनल कह रहा है ये टैक्स रिलेटेड मैटर से कहीं ज़्यादा है, ये आपका इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट का मैटर है और ये आपका इन्वेस्टमेंट रिलेटेड डिस्प्यूट में आता है। Since international investment related disputes ये हमारे इसके क्राइटेरिया में है, हमारा स्कोप है, इससे रिलेटेड कोई डिस्प्यूट होता है हम उस पर डिसीजन ले सकते हैं, इसलिए हम इस पर डिसीजन देंगे। और कोर्ट ने cairn energy के फेवर में डिसीजन दिया कि आपसे ये जो टैक्स की डिमांड की जा रही है गलत है। क्या रीज़न दिया?
रीज़न यहाँ पे, अ, आर्बिट्रेशन कोर्ट ने दिया कि आपका जो ट्रीटमेंट है, इंडियन गवर्नमेंट का ट्रीटमेंट है, that is the breach of fair and equitable treatment. Fair and equitable treatment, इसका क्या मतलब है? देखिए, दो कंट्रीज जब एक दूसरे में इन्वेस्ट कर रहे हैं, मान लीजिए इंडिया है, उसने यूके में इन्वेस्ट किया हुआ है, तो यहाँ पे क्या होता है, बाईलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी साइन हुआ हुआ है दोनों के अंदर 1994 में। बाईलेटरल इन्वेस्टमेंट ट्रीटी दोनों कंट्रीज ने साइन कर रखा है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है इंडिया के इन्वेस्टर्स अगर यूके में इन्वेस्ट करेंगे तो उनको आप इक्वल ट्रीट करोगे, उनके अगेंस्ट में कोई भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, है ना। तो उनको फेयर ट्रीटमेंट दिया जाएगा, उनके इन्वेस्टमेंट को प्रोटेक्शन दिया जाएगा। अदरवाइज क्या होगा, लोग इन्वेस्ट ही नहीं करेंगे दूसरे कंट्री में। इसी तरह से, अ, इंडिया जो इन्वेस्ट कर रहा है यूके में, ये प्रोटेक्शन मिला हुआ है, और यूके की कोई कंपनी इंडिया में, अ, अ, इन्वेस्ट कर रही है तो उसको भी ये प्रोटेक्शन मिला हुआ है फेयर एंड इक्विटेबल ट्रीटमेंट का। तो ये आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल आपका क्या कह रहा है, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन आपका क्या कह रहा है कि ये जो आपने retrospective etaxation लगाया, टैक्स की डिमांड कर रहे हो, ये गलत है क्योंकि ये फेयर एंड इक्विटेबल ट्रीटमेंट नहीं है। और यहाँ पे इसने कहा कि आपको इतना, अ, इस तरह से पे करना होगा, 1.2, अ, ये जो है आर्बिट्रेशन आपका विन कर जाता है cairn energy, और उसके बाद में इंडियन गवर्नमेंट से ये डिमांड कर रहा है कि इतना पैसा आप हमें दीजिए। इंडियन गवर्नमेंट कह रही है कि हम इस पे आगे जो है जो भी एडिक्वेट अपील होगी आगे हम करेंगे, और ये पूरा प्रोसेस है, ठीक है। अब cairn energy क्या कर रहा है, ये आर्बिट्रेशन अवार्ड तो जीत गया, अब ये चाहता है कि इंडियन गवर्नमेंट हमें पैसा दे। अगर इंडियन गवर्नमेंट पैसा नहीं देती है तो इसने क्या किया, अभी, अ, कुछ लास्ट महीने की बात है, I think few weeks back, इन्होंने क्या किया, 5 कंट्री में, जिसमें यूके भी है, यूएस भी है, इस तरह से 5 कंट्री में इन्होंने केस दायर किए और ये जो आर्बिट्रेशन अवार्ड इन्होंने जीता है उसको उन कोर्ट में लेके आया और यूके यूएस के कोर्ट ने उसको एक्सेप्ट किया, ये आर्बिट्रेशन अवार्ड को उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ आपने जीता है और आप इंडियन गवर्नमेंट आपको इस तरह से पैसा देगी। तो आप कहोगे सर इंडिया में हुआ है, अ, तो यूएस यूके की गवर्नमेंट से क्या लेना देना है। तो इसने जो, अ, आपका जो केस वहाँ पे लगाया, इसका रीज़न ये था कि अगर इंडियन गवर्नमेंट एक क्लेम को सेटल नहीं करती है तो इंडियन गवर्नमेंट के जो असेट्स हैं उनको ये क्या कर सकता है, सीज कर सकता है, वहाँ से पैसे ले सकता है। ये कुछ इस तरह से, मान लीजिए आपने किसी को पैसा दे दिया, अब वो पैसा रिटर्न नहीं कर रहा है, तो उसकी कोई कंपनी है, उसकी कोई, अ, प्लॉट है, लैंड है, तो आप उस, उसके ऊपर बोलोगे कि ये भैया ये हमें दे दे, अपना क्लेम सेटल कर, उस तरीके से। तो यहाँ पे ये क्या चाहता है, अब इसने जो है, अ, air india को सू कर दिया। ये कह रहा है कि air india जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऑनरशिप में है, since Air India is a public sector enterprise, state owned company है, it is legally indistinct from the state itself, state से अलग नहीं है, स्टेट और आप air india को, अ, आर्टिफिशियली अलग नहीं कर सकते, लीगल, अ, त-, अ, टर्म्स में अगर हम बात करें तो दोनों सेम है। ये जो डिस्टिंक्शन है ये आपका जो है सही नहीं है और ये हमें जो है, अ, हमारा जो क्लेम है उसको रिटर्न करने में बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है कि ये दोनों एंटिटीज़ अलग हैं। इसलिए ये कह रहा है कि हमने air india को सू किया है, इस पर मुकदमा दायर किया है, इसके असेट्स हम सीज करेंगे। क्यों? क्योंकि हमारा 1.2 बिलियन डॉलर का 1.2 बिलियन डॉलर का ये क्लेम है जो कि आर्बिट्रेशन अवार्ड में हमने जीता था, ठीक है। अब इंडियन गवर्नमेंट इसको सेटल नहीं करती है तो हम इसके air india या जो भी इंडियन गवर्नमेंट के असेट्स होंगे, कल को कोई दूसरी कंपनी हो सकती है, उसको हम असेट्स को इस तरह से सीज करेंगे। इंडियन गवर्नमेंट यहाँ पे क्या कर रही है, इंडियन गवर्नमेंट ने कहा है, अभी कोई रेस्पॉन्स आया नहीं है फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से कि हम इसे देखेंगे, जो भी एडिक्वेट एक्शन होगा वो लिया जाएगा, ठीक है। जो भी अप्रोप्रिएट कोर्ट है वहाँ पे इसको क्लेम किया जाएगा आर्बिट्रेशन अवार्ड को। क्या ये पहली बार हो रहा है ऐसा कि असेट सीज कर लिए जा रहे हैं? तो इससे पहले भी आपका ये मतलब प्रिवेलेंट प्रैक्टिस है, अक्सर ऐसा होता है। अगर आप 2019 में देखोगे, अमेरिका की एक कंपनी थी और उसने जो है असेट सीज कर लिए थे, वेनेजुएला की गवर्नमेंट ओन्ड एक कंपनी थी, तो उसका कुछ ड्यू बाकी था अमेरिका की कंपनी को, है ना। आर्बिट्रेशन के अंदर में इसका कुछ टू बिलियन डॉलर का ड्यू बाकी था और ये दे नहीं रहा था, तो इन्होंने क्या किया, अमेरिका वाली कंपनी ने इसके असेट सीज कर लिया, फिर लास्ट में इन्होंने पेमेंट कर दिया। इसी तरह से एम्स्टर्डम में एक केस हुआ था जहाँ पे जेट एयरवेज का क्राफ्ट, एयरक्राफ्ट जो है उसको सीज किया गया था। तो कहने का मतलब है जब अनपेड ड्यूज़ होते हैं उनको सेटल करने के लिए इस तरह से असेट्स सीज किए जा सकते हैं। तो इंडियन गवर्नमेंट के लिए चैलेंजिंग सिचुएशन है यहाँ पे, क्योंकि air india पहले ही काफ़ी मुश्किलों से गुजर रहा है, ओके, घाटे में चल रही है और गवर्नमेंट उसको पूरा प्राइवेटाइज करना चाहती है, बड़ी मुश्किल से बायर मिले हैं, टाटा से बात चल रही है, तो ये और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर सकता है उस प्रोसेस को, है ना। वैसे इंडिया को मॉनिटरी टर्म्स में तो नुकसान होगा ही, air india का जो डिसइन्वेस्टमेंट है या प्राइवेटाइजेशन है उसके लिए भी ये चैलेंजेस खड़े करेगा। तो ये पूरा इशू हमने डिस्कस किया। This is all. इस लिंक पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ये मेरा Telegram Channel है, फाइन। जो पी डी एफ्स हैं या जो इसके अलावा और इंपॉर्टेंट सेशंस होते हैं वो यहाँ पे आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा Unacademy से आप जुड़ सकते हैं UPSC प्रिपरेशन के लिए। Unacademy आपको वन पॉइंट सॉल्यूशन देता है आपकी पूरी UPSC प्रिपरेशन के लिए। अभी जीएस और ऑप्शनल वाला ये जो कॉम्बो पैक है उस पर हैवी डिस्काउंट चल रहा है, ये आप ले सकते हैं। बैच कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं। Four in one offer is there, जहाँ पे आपको ट्वेंटी बुक्स मिलेंगी जिसमें पूरा UPSC का सिलेबर, सिलेबस नोट्स फॉर्म में कवर है और आपका Subscription नेक्स्ट ईयर Prelims तक वैलिड रहेगा। Subscription का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप अपना प्लान चूज कीजिए, put the code RBLIVE to get ten percent off. Similarly you can opt for iconic as well with added benefits. You can go for optional, केवल ऑप्शनल के लिए भी जा सकते हो, कॉम्बो के लिए भी जा सकते हो। फाइन, कोई भी डाउट है यहाँ पे आप मुझे रीच आउट कर सकते हैं। इसके अलावा ये आपका लोन फैसिलिटी का लिंक है, हर संडे को स्कॉलरशिप टेस्ट होता है, इसके लिए आप जा सकते हो, टेस्ट सीरीज का आप बेनिफिट ले सकते हो। This is all for today, have a good day.